चलो तो welcome everyone, welcome everyone. तो ये हम लोग को आपको हम लोग के Mahatmaji Educator चैनल पे वेरी वेरी welcome है। और हम लोग अभी करने वाले हैं, ये फर्स्ट लेक्चर है हम लोग का आ, किस सीरीज़ में, तो जिस सीरीज़ के बारे में आप लोग से बात किया है कि पहले ऑब्जेक्टिव आएगा, क्वेश्चंस का सीरीज आएगा सभी चैप्टर्स का, फिर शॉर्ट आंसर्स क्वेश्चंस का आएगा और फिर डेरिवेशंस का आएगा। मीन्स एग्जाम पैटर्न पे ही VVI जो भी क्वेश्चंस लगेगा उस पर हम लोग ट्राई करेंगे कि आपके प्रिपरेशन में थोड़ा सा हम लोग का भी कंट्रीब्यूशन हो, तो इसलिए हम लोग ये सीरीज ला रहे हैं। तो उस सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट लेक्चर आप लोग के सामने ये आ रहा है, ठीक है। तो हम लोग का फर्स्ट चैप्टर है क्या, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, तो इसी का लेक्चर हम लोग फर्स्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है हम लोग का कि डायमेंशन ऑफ चार्ज, ठीक है, चार्ज का डायमेंशन पूछ रहा है। तो जब भी डायमेंशन कोई चीज़ का पूछे, पहला बात तो ये क्वेश्चन कभी गलत करना नहीं है, ठीक है। अब सेकेंड क्वेश्चन, सेकेंड बात ये कि ये क्वेश्चंस आपको बोनस पे मिलते हैं, ठीक है, तो इसको कभी नहीं जाने देना है हाथ से, और सावधानी पूर्वक और सही सही करके आना है एग्जाम में। तो हम लोग को दो चीज़ देखना है, पहला चीज़ ये देखना है, पहला चीज़ ये देखना है कि मेरा चार्ज, ये जो भी ऑप्शन में जिसके टर्म्स में मांग रहा है ना, उसी के टर्म्स में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो इसमें ए फॉर क्या है, ए फॉर एम्पियर है, ठीक है, टी फॉर टाइम है, ठीक है। यहाँ भी क्या है, इसके इस दोनों टर्म्स में मांग रहा है, ठीक है। और दूसरा चीज़ क्या ध्यान में रखना है, दूसरा चीज़ ये ध्यान में रखना है कि जो भी हम लोग का क्या होगा, इससे रिलेटेड ये ऑप्शन में जो जो टर्म्स है, टाइम, एम्पियर और जो पूछ रहा है चार्ज, इससे रिलेटेड कोई भी एक फॉर्मूला हमको पता होना चाहिए, तभी हम लोग डायमेंशन निकाल पाएंगे। नहीं तो अगर आप याद करके जा रहे हो तो, तो बहुत सारे डायमेंशंस है, कितना याद करोगे, ठीक है। तो याद करके तो जा नहीं सकते, कुछ फेमस फेमस का याद करके जो भी इंपॉर्टेंट का हम लोग पता रख सकते हैं कि हाँ बनाए हुए तो हैबिट पता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या होता है, फोर्स का क्या होता है, ये सब का पता है। बट अगर कोई चीज़ पूछ रहा है तो निकालेंगे कैसे, वो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो चलो, तो हमको पता है इस तीनों को लिंक करने वाला एक यूनिट, वो कौन सा है, तो करंट का फॉर्मूला। तो करंट क्या होता है, चार्ज पासिंग पासिंग पर सेकेंड, ठीक है। चलो, पहले तो बात है ये करंट का, ये लेमैन टर्म्स में ये डिफिनीशन होता है। ओरिजिनल करंट का क्या डिफिनीशन होता है या फिर कैसे माना जाता है, ये सब बताया जा चुका है आपको। अगर आप कोर्स में लिए होंगे तो कोर्स में भी बहुत बढ़िया से बताया गया है, और अगर आप कहीं किसी दूसरे जगह से सीखे होंगे तो वहाँ भी बहुत बढ़िया तरीके से बताया गया होगा आपको, ठीक है। तो चलिए जो इंपॉर्टेंट है वही करते हैं अभी, ठीक है। तो I is equal to Q by T, सेकेंड को किससे रिप्रेजेंट किए तो टी से, और चार्ज को किससे रिप्रेजेंट किए तो क्यू से, और करंट को किससे रिप्रेजेंट किए आई से, ठीक है। चलो तो इसमें क्या है, करंट का यूनिट क्या होता है, एम्पियर होता है, क्या होता है, एम्पियर। और चार्ज को हम लोग को निकालना है तो ये मेरा चार्ज लिख दिए इसके बदले में, और टी मतलब क्या हो गया, टाइम हो गया, डिवाइडेड बाय टाइम। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं charge is equal to ampere into time, ये लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो क्या हो गया हम लोग का डायमेंशन चार्ज का क्या हो गया, ए, एम्पियर को किससे डिनोट किए, ए से, और इंटू टी, यानी ए पे पावर वन, टी पे पावर वन, क्या हो गया ऑप्शन हम लोग का वन, ठीक है। तो ऑप्शन हो गया हम लोग का वन, वो क्या ए टी, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग का आंसर आ गया। चलो अब दूसरे क्वेश्चन पे पूछ रहा है यूनिट ऑफ इप्साइलन नॉट, क्या पढ़ते हैं इसको, इप्साइलन नॉट, ठीक है। चलो तो इसका यूनिट पूछ रहा है, तो किसके टर्म्स में पूछ रहा है, देखो यहाँ पे फराड, एफ फॉर क्या है, फराड है, और फराड किसका होता है, तो कैपेसिटेंस का मेजर करने का यूनिट होता है, कैपेसिटेंस का होता है, ठीक है। यहाँ पे न्यूटन भी है, फोर्स भी है, और ये कूलम पर वोल्ट भी है, we for volt होता है ना, ठीक है। तो हमको एक फॉर्मूला, जैसे ये क्वेश्चन देखे तो हमको एक फॉर्मूला याद आया, कौन सा फॉर्मूला, तो कैपेसिटेंस का एक फॉर्मूला था। कौन सा फॉर्मूला था, तो लिखते हैं हम C is equal to epsilon naught A by D, ठीक है। तो अब ये जब फॉर्मूला आया तो इसमें हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, C, तो यहाँ पे फराड है तो C को क्या लिखते हैं, फराड लिख दिए, F is equal to epsilon naught तो हमको निकालना है, epsilon naught into A, A का मतलब क्या, एरिया, यानी कि मीटर स्क्वायर, ठीक है। और डी, डी का यानी डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, मीटर, यानी मीटर, तो मीटर से मीटर कैंसिल हुआ। अब क्या होगा, F is equal to epsilon naught metre, ठीक है। तो इप्साइलन नॉट क्या हो जाएगा, इप्साइलन नॉट हो जाएगा हम लोग का एफ बाई एम, यानी कि मेरा क्या हो गया ये फराड पर मीटर, ये हो गया हम लोग का यूनिट किसका, इप्साइलन नॉट का यूनिट, ठीक है। तो यानी कौन सा यूनिट हो गया, कौन सा ऑप्शन हो गया हम लोग का, ऑप्शन नंबर बी हो गया, ठीक है। चलो अब थर्ड क्वेश्चन हम लोग का आता है कि which of the following has unit volt per metre, ठीक है। तो वोल्ट पर मीटर का यूनिट क्या होगा, वोल्ट पर मीटर, ठीक है। देखो सब क्वेश्चन 2020 का ही क्वेश्चन है, ये भी 2020 का क्वेश्चन है, ये भी 2020 का क्वेश्चन है। मीन्स देखो ना प्रीवियस ईयर में तीन क्वेश्चन इसी पे आया था, तो अगर आपको सभी का फॉर्मूला एटलीस्ट याद है तो ये तीनों क्वेश्चन तो श्योर बना के आओगे। और भी आगे क्वेश्चंस आएंगे जो 2020 में पूछे गए हैं, किस पे, डायमेंशन पे पूछे गए हैं, तो वो भी क्वेश्चंस आप अच्छे से बनाकर आओगे। बट कब आओगे, जब आपको फॉर्मूला अच्छे से पता होगा तब। तो पहला काम तो यही करना है रिवीजन में कि सबसे पहले फॉर्मूला चार्ट याद कर लेना है। सारे चैप्टर का फॉर्मूला हमको पता रहना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस उसी से आते हैं। बहुत क्वेश्चंस में आपको डेटा दिया रहेगा और आपको सिर्फ फॉर्मूला यूज करना होगा, ठीक है। तो एकदम खुशी-खुशी हम लोग बना करके आएंगे। कब बना करके आएंगे? जब हम लोग को फॉर्मूला पूरा याद रहेगा तब, वो तो रहेगा ही क्योंकि आप लोग पढ़ने वाले बच्चे हैं। चलो चलो तो ये किसका वोल्ट पर मीटर ये पूछ रहा है, और यूनिट कौन कौन सा दिया हुआ है, electric flux, electric potential, electric capacity और इलेक्ट्रिक फील्ड। तो हमको ये चारों में से हमको पता है, चूंकि हम पढ़े हैं, आप भी पढ़े हो, तो आप सीधा देखोगे तो आंसर बोलोगे कौन सा, ऑप्शन नंबर डी। क्यों बोलोगे? तो क्योंकि electric field, electric field plus volt plus metre, इस तीनों को कंबाइन करने वाला हम लोग के पास एक फार्मूला अवेलेबल है। कौन सा formula? V is equal to E D, ठीक है। ये फार्मूला हम लोग के पास है। अब ये फार्मूला पास में है तो क्या कर सकते हैं इसका यूज, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का पूछा ना, सॉरी किसका यूनिट पूछा, वोल्ट पर मीटर पूछा ना, तो V divided by D is equal to E, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड का हम लोग एक और यूनिट लिख सकते हैं क्या, V divided by D। V मतलब क्या, तो वोल्ट्स डिवाइडेड बाय D मतलब डिस्टेंस किसमें, तो मीटर में नापा जाता है, इज इक्वल टू ई, ठीक है। देखो तो इसीलिए ना बोल रहे हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड का तुम कितना डायमेंशन याद कर सकोगे, मुश्किल से जितना होगा उतना याद कर सकोगे, बट एग्जाम में तो डायमेंशन पूछने का ना बात है, अब किसका डायमेंशन पूछेगा ये तो नहीं बताएगा वो, ठीक है। तो अगर ये तरीका आपको पता रहेगा, अगर आप ऐसे ही अटेम्प्ट करोगे तो ज़्यादा जल्दी पता कर सकोगे ना। सोचो कि अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड का डायमेंशन कुछ और से निकाल लिए, जैसे कि F is equal to K Q one Q two by R square होता है ना, तो आप इससे निकाल लिए क्या इलेक्ट्रिक फील्ड का, sorry F is equal to Q E होता है ना, तो आप इससे निकाल लिए किसका, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायमेंशन निकालिए, तो क्या आएगा, newton force divided by charge हो जाएगा, तो आ जाएगा न्यूटन डिवाइडेड बाय कूलम, यानी न्यूटन पर कूलम आ जाएगा आपको। बट ये तो ऑप्शन में दिया ही नहीं रहेगा, आपको ऑप्शन में दिया रहेगा कौन सा, वोल्ट पर मीटर, तो आपको उससे रिलेटेड फॉर्मूला पता होगा तभी ना आप बना पाइएगा, ठीक है। चलो तो <clears throat> ऐसा करते हैं, और चलो एक और चीज़ पूछना बताना चाहते हैं कि देखो यहाँ जो हम लोग लिखे ना कि अगर हम, अगर आप पूछ सकते हो सर यहाँ पे Q is equal to आप लिख दिए आप यहाँ पे वोल्ट पर मीटर, तो दोनों साइड तो सेम यूनिट है, अगर इधर क्या रहेगा डॉलर, इधर भी डॉलर रहेगा, तभी ना क्या करेंगे कि मीन्स यहाँ पे इक्वल टू का साइन देंगे। अगर इधर लिखेंगे दो गाय, ठीक है, इधर भी अगर दो गाय रहेगा तभी ना हम लोग इक्वल टू का साइन देंगे। अगर इधर लिखे दो गाय और इधर रहेगा चार बकरी या फिर दो ही बकरी ले लो, तो कभी भी यहाँ पे इक्वल टू का साइन होगा? कभी नहीं होगा, नहीं होगा ना, क्योंकि दोनों तरफ सेम यूनिट रहेगा तभी हम लोग का क्या होगा, इक्वल टू का साइन होता है, इक्वेशन बनता है, होता है कि नहीं। तो इसीलिए अगर हमको लेफ्ट राइट हैंड साइड का पता है कि फराड पर मीटर होगा, राइट हैंड साइड का पता है कि फराड पर मीटर होगा, अगर मेरा ये फराड पर मीटर होगा तो लेफ्ट हैंड साइड का भी क्या होगा, मेरा फराड पर मीटर ही होगा। इसीलिए अगर इस साइड का इक्वल हम लोग को यूनिट पता चल जाता है ऐसे करने से, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन दिमाग में नहीं रखना है, जो भी डाउट आए तो आप लोग के साथ गूगल फॉर्म शेयर किया जाएगा और हम लोग आपके डाउट को देखेंगे और नेक्स्ट क्लास में कोशिश किया जाएगा कि आपके डाउट को हम लोग सॉल्व करें, ठीक है। चलिए, हाँ ये तो क्वेश्चन छूट ही गया। अब ये क्वेश्चन क्या है कि sum of, sum of charges on collecting and conducting plate of a cap-, charged capacitor is, ठीक है। तो देखो यहाँ पे कंडक्टिंग नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा प्रिंटिंग मिस्टेक है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, कंडेंसिंग होना चाहिए इंस्टीड, क्या होना चाहिए, कंडेंसिंग। देखो दिक्कत कहाँ पे आ रहा है ना इसमें कि आ, ये जो भी टर्म्स है ना, कंडक्टिंग या फिर कैपेसिटर, सॉरी कैपेसिटर और आ, कहाँ गया, कैपेसिटर को ना पहले हम लोग क्या कहते थे, इसको कहते थे कंडेंसर कहते थे, ठीक है। तो जब नया नया आया था ना तो इसका नाम कंडेंसर रखा गया था, बट कंडेंसर का ना यूज, कंडेंसर एक डिवाइस होता है, उसका सेम वर्किंग होता है जैसा कैपेसिटर का होता है, बट इसका ना अलग-अलग फील्ड्स में, मीन्स अलग-अलग फील्ड्स में ना इसका अलग-अलग यूज होता है, ठीक है। तो हम लोग कैपेसिटर को मीन्स कंडेंसर को एक नया नाम रख दिए, क्या कि कैपेसिटर, जो कि अलग-अलग फील्ड में क्या हो, हम लोग का इसमें यूज नहीं हो, मीन्स होता है ना अगर ऑप्टिक्स में इसका यूज होता है कंडेंसिंग पावर का, ठीक है, तो ऑप्टिक्स में भी नाम होता है कंडेंसर और इसमें भी होता है, तो लोग ज़्यादा कंफ्यूज करते हैं ना, तो इस टाइप से इस सबसे बचने के लिए हम लोग इसका अलग नाम रख लिए, ठीक है। तो उसी के डिफिनीशन के हिसाब से कहा गया, पहले सोचा गया था ना कि ये कंडेंसर क्या करता है, चार्ज को चार्ज को कंडेंस करता है, ठीक है, ऐसा सोचा गया था, ठीक है। तो इसीलिए एक कलेक्टिंग प्लेट माना गया था और दूसरा कंडेंसिंग प्लेट माना गया था, ठीक है। तो मान लिए दो ऐसे मान लिए कि मेरा ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है ऐसा, और इसको बैटरी से हम लोग जोड़े हुए हैं। किससे जोड़े हुए हैं? बैटरी से जोड़े हुए हैं। तो क्या हुआ, यहाँ पे we volt का मान लो मेरा बैटरी है, ठीक है, तो इस पे कुछ क्या हुआ, प्लस क्यू चार्ज आया होगा, इस पे माइनस क्यू चार्ज आया होगा, ठीक है। तो हम लोग कहते हैं कि चार्ज ऑन कैपेसिटर क्या होगा, चार्ज ऑन कैपेसिटर होगा प्लस क्यू, ठीक है, चार्ज ऑन कैपेसिटर होगा प्लस क्यू, बट कब तक, बट ये पूछ रहा है कि हम लोग का दोनों प्लेट का चार्ज सम पूछ रहा है, किसका, तो कंडेंसिंग प्लेट का और कलेक्टिंग प्लेट का, यानी कि ये प्लस क्यू, ये प्लस क्यू प्लस जो इस प्लेट पे चार्ज है उसको भी प्लस माइनस क्यू, यानी कि टोटल क्या हो गया, जीरो चार्ज हो गया, ठीक है। तो कैपेसिटर पे आपको ये बात याद रखना है कि हमेशा इक्वल एंड इक्वल मैग्नीट्यूड का कैपेसिटर के प्लेट्स पे, दो प्लेट होता है ना, उस प्लेट पे इक्वल मैग्नीट्यूड का एंड अपोजिट साइन का चार्ज होता है, ठीक है। चलिए ये दो बात आपको ध्यान रखना है कि हमेशा कैपेसिटर पे इक्वल एंड अपोजिट मैग्नीट्यूड का अपोजिट साइन का चार्ज रहता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे प्लस क्यू था और यहाँ पे माइनस क्यू था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, जीरो चार्ज हो गया। तो हमेशा टोटल चार्ज जब भी होगा कैपेसिटर पे हमेशा जीरो होगा, ठीक है। चलो अब पूछ रहा है कि two capacitors each of capacity C, two capacitors each of capacity C are connected in parallel. Means हम लोग दो कैपेसिटर को जिसका कैपेसिटी सी था उसको पैरेलल में कनेक्ट कर दिए। तो क्या किए, एक कैपेसिटर लिए ऐसे ऐसे और इसको कनेक्ट कर दिया किसके साथ, तो पैरेलल में कनेक्ट कर दिया, ठीक है, ऐसा, ठीक है। और यहाँ पे एक बैटरी लगा दिया, ठीक है, जिससे कि अपना ये चार्ज होगा कैपेसिटर, और चूंकि सेम वैल्यू है तो इस पे एक पे प्लस क्यू, एक पे माइनस क्यू, एक पे प्लस क्यू, एक पे माइनस क्यू, क्योंकि दोनों का कैपेसिटेंस सेम है और पैरेलल में लगा हुआ है, सी सी इसका कैपेसिटेंस है, ठीक है, लगा हुआ है। तो फॉर्मूला क्या होता है, जब भी कैपेसिटर का केस हो, जब भी कैपेसिटर का केस हो, ठीक है, तो पैरेलल के लिए क्या फॉर्मूला होता है हम लोग का, कि अगर दो कैपेसिटर है तो सी इक्विवेलेंट होता है C one plus C two, ठीक है। बट अगर इसमें सीरीज हो तो क्या होगा, one by C equivalent is equal to one by C one plus one by C two, ठीक है, ऐसा होता है केस। बट ध्यान दो, यहाँ पे अगर मेरा कैपेसिटर के जगह पे क्या होता, रेसिस्टर होता, अगर यहाँ पे रेसिस्टर होता, ठीक है, तो जो ये वाला केस होता है ना कि अगर वहां पे सीरीज होता तो क्या होता, R one plus R two, resistor को किसे डिनोट करते हैं, आर से, और अगर पैरेलल होता तो क्या होता, one by R one plus one by R two, ठीक है। तो ऐसा मीन्स अपोजिट होता है, क्या होता है, अपोजिट होता है। इसका जो सीरीज का फॉर्मूला है रेसिस्टर का, वो उसका पैरेलल का फॉर्मूला है, ठीक है। तो आप लोग ये बात ध्यान रखना, कोई मिस करने वाली बात है नहीं। तो चलो क्वेश्चन बनाते हैं। क्वेश्चन ये है कि आप कनेक्टेड इन पैरेलल, पैरेलल में पूछ रहा है, तो पैरेलल का क्या फॉर्मूला हम लोग का, पैरेलल का क्या फॉर्मूला है, C one plus C two, यानी कि और दोनों का मैग्नीट्यूड क्या है, सी ही है, तो क्या हो गया, C one plus C two is equal to C plus C is equal to क्या, टू सी। ये क्या आया, इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आया ना। अगर यही पूछता कि मेरा सीरीज में क्या होगा रहता तब क्या होता, तो सीरीज में रहता तो क्या होता, one by C plus one by C होता है ना, तो टू बाई सी होता। और चूंकि वन, ये किसका वैल्यू आया, वन बाई सी इक्विवेलेंट का आया, तो सी इक्विवेलेंट का वैल्यू क्या आ जाएगा, सी बाई टू, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। तो चूंकि हम लोग को पूछ रहा है ये वाला केस, तो हम लोग ये वाला आंसर करेंगे और वो क्या होगा, आंसर ये। अब आप लोग कहीं कॉमन मिस्टेक एरर कर दिए, जैसे देखो एग्जाम में तो थोड़ा डर का माहौल रहता है ना, रहता है कि नहीं, चूंकि आप लोग टेंथ का एग्जाम दिए हैं तो आप लोग को थोड़ा होगा कि हाँ भाई आता है तो लिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं। बट होता है ना कि कभी क्वेश्चन गलत पढ़ा गया या फिर रिस्पॉन्स गलती आ गया है, उसको क्या कहते हैं, सिली मिस्टेक कहते हैं। क्या कहते हैं, सिली मिस्टेक कहते हैं उसको, ठीक है। तो आपको बस एक चीज़ ध्यान रखना है कि एग्जाम में अच्छा नंबर तो आएगा, ये तो श्योर है, ठीक है, बट जितना जानते हैं उसको हम अब कागज पे पूरा सही सही उतार के चले आए, बस हम लोग का ये रहना चाहिए कि भाई जो जानता हुआ है ना वो गलती ना करे। अब कभी-कभी होता है, हम लोग भी सिली मिस्टेक होता था, डायमेंशन है तो पढ़ कुछ और लिए रहता कुछ और था, यहाँ पे पैरेलल लिखा हुआ है पढ़ लिया, कोई सीरीज पढ़ लेगा, ठीक है, तो वो सब सिली मिस्टेक में आता है। और ये सब मिस्टेक हम लोग को क्या करना है, अवॉइड करना है, किसी भी केस में ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए, वन volt is equal to, चलो हमको आपसे पूछना चाहते हैं वोल्ट किसका यूनिट है, तो हमको पता है कि भैया मेरे पोटेंशियल का यूनिट है, दसवां से पढ़ते आ रहे हैं। अब पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, सॉरी डिफिनीशन क्या होता है, तो electro, electro means electric potential energy per unit charge, ये एक समझ सकते हैं ये बात। तो ये होता है पोटेंशियल का क्या होता है, electric potential energy Per unit, per unit charge. चूंकि यहाँ पे हम डिवाइड का साइन दे दिए हैं तो पर नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो क्या हो गया, एनर्जी है ऊपर में, तो एनर्जी का क्या डिफिनीशन होता है, सॉरी यूनिट क्या होता है, तो जूल होता है, और नीचे में चार्ज है तो क्या होता है, कूलम्ब होता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इधर में पोटेंशियल का क्या होगा, वोल्ट हो गया, यानी कि one volt is equal to, sorry one volt is equal to one joule per coulomb. अगर दो वोल्ट होगा तो क्या हो जाएगा, दो जूल पर कूलम्ब हो जाएगा। यानी कहने का मतलब अगर दो कूलम, दो जूल एनर्जी हम लोग का खर्च होता है पर कूलम चार्ज इधर से किसी इन्फिनिटी से किसी एक पॉइंट पे ले जाने में, ठीक है, यही नहीं इसका मतलब होता है। तो हम लोग के इस केस में क्या आंसर हो गया, वन जूल पर कूलम, इसका क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो एक और बात आप लोग ध्यान रखना, ठीक है, आ, चलो ठीक है आगे बताएंगे। अब ये क्वेश्चन आता है कि the stored energy of a capacitor charge 200 volt is 1 joule, ठीक है। यानी कि अगर कोई मैं कैपेसिटर है जो कि 100 वोल्ट क्या है, चार्ज्ड है, उसका एनर्जी क्या है, 1 जूल है, ठीक है। तो कैपेसिटेंस पूछ रहा है किसका, कैपेसिटर का, तो कैसे निकालेंगे, तो C is equal to, sorry हमको पता है कि half C V square is equal to क्या बताओ, energy stored in a capacitor. तो किसके फॉर्म में एनर्जी स्टोर होता है कि एक मान लिए मेरा एक ये ऐसे ऐसे है कैपेसिटर बना, ठीक है, ये कैपेसिटर बना मेरा, तो इसका बैटरी, इससे बैटरी ये लगा दी है तभी ना ये चार्ज होगा, ठीक है। तो यहाँ पे 100 वोल्ट का बैटरी लगा दिया, ठीक है। अब बोल रहा है कि ये चार्ज होने के बाद क्या हो गया, इस पे टोटल जो एनर्जी है कितना हुआ, 1 जूल, बट हमको कैपेसिटेंस का वैल्यू नहीं पता है, इसका कितना वैल्यू है हमको नहीं पता है, तो मान लिए सी, ठीक है। तो हमको ये फॉर्मूला पता है कि इस फॉर्मूला पे रखेंगे तो हमको कितना कैपेसिटर चार्ज होने के बाद जितना उसका आएगा वैल्यू वो पता चल जाएगा। तो क्या हो गया, वन बाई टू इंटू सी का वैल्यू सी रहने देते हैं इंटू बी स्क्वायर, यानी कि 100 का square is equal to 1, ऐसा ही दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है। तो क्या किए, सी का वैल्यू और ये 2 इधर ले गए और इसको नीचे किए, तो यानी 2 डिवाइडेड बाई 100 का पावर 2, ठीक है, यानी 2 इंटू नीचे क्या हो गया, इसको 10 का स्क्वायर लिख सकते हैं 100 को, और उसका स्क्वायर यानी 10 टू द पावर 4 नीचे में, और ये ऊपर आएगा तो क्या बन जाएगा, 2 into ten to the power minus four, ठीक है। ये हम लोग का बन गया क्या, चूंकि ये कैपेसिटेंस है तो यूनिट क्या होगा, फैराड होगा, ठीक, यानी कि आंसर क्या आया, 2 into ten to the power minus four farad.
ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी सही है हम लोग का। ठीक है, चलो अब ये पूछ रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि अगर plus Q charge is placed inside any spherical surface then total flux coming out from whole surface. Means कहना चाह रहा है कि अगर छोटा चार्ज एक कोई स्फेरिकल सरफेस है, ठीक है, इसके अंदर में क्या किए हम लोग, प्लस क्यू चार्ज रख दिए, ठीक है, रख दिए, तो इससे ये क्या करेगा, चार्ज अपना इलेक्ट्रिक फील्ड इमिट करेगा, ठीक है, क्योंकि चार्ज का नेचर होता है ये अपना इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे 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 इमिट करेगा सभी डायरेक्शंस में, एकदम क्लोजली पैक्ड ऐसा रहता है ना, पूरे एकदम पूरे स्पेस में, क्या कहते हैं, पूरे स्पेस में क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रिक फील्ड इमिट करेगा। तो थोड़ा गंदा हो गया, थोड़ा सा साफ कर लिया और ये स्फीयर मेरा बन गया। तो ये पूछ रहा है कि अगर क्यू चार्ज मेरा इसके अंदर में है तो क्या होगा, उससे द्वारा जो फ्लक्स आएगा वो किसके इक्वल होगा। तो हमको ये बात पता है एक गॉस लॉ से। तो गॉस लॉ पहला बात हम लोग का क्या था, तो गॉस लॉ ये कहते थे कि total flux from a closed surface, closed surface is equal to किसके होता था, Q by epsilon not ऐसा होता था, जहां पे ये Q किसके इक्वल होता था, ये जो चार्ज इनसाइड that surface होता था, कि जो भी मैं सरफेस पहले तो गॉसियन सरफेस माने थे, ठीक है, तो उस सरफेस के इनसाइड में जो भी चार्ज रहता था, चार्ज इनसाइड, ठीक है, तो उसी चार्ज के डिवाइड कर देते थे क्यू नॉट इप्सिलॉन नॉट से, तो वो क्या आता था, उसका मैग्नीट्यूड आ, आ जाता था किससे, इलेक्ट्रिक फ्लक्स का, टोटल फ्लक्स का, ठीक है। तो क्या हुआ, मैं क्या हो जाएगा इलेक्ट्रिक फ्लक्स किसके इक्वल, तो हम लोग क्यू चार्ज था और एक स्फेरिकल सिमेट्रिकल सरफेस बना लिए ये वाला, तो ये क्लोज्ड भी है तो गॉस लॉ अप्लाई हो सकता है, ठीक है। और आ, क्या होगा वो Q by epsilon not, क्योंकि यहाँ पे अंदर में चार्ज कितना है तो प्लस क्यू चार्ज है, ठीक है। चलो, और यहाँ पे आपको ये नहीं कहा है कि सेंटर पे हो, ठीक है, हम मान लिए सेंटर पे है, बट मानना भी गलत है, ठीक है। ये सेंटर पे कह नहीं रहा है कि सेंटर पे है, ये कह रहा है कि इनसाइड द सरफेस, मीन्स वो यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ कहीं भी हो सकता है, बट चूंकि गॉस लॉ कह रहा है कि अगर ऐसा बात है तो मेरा इनसाइड, जैसे कि गॉस लॉ में हम पढ़े थे ना, आप लोग कोर्स लिए होंगे, जो कोर्स वाले स्टूडेंट होंगे उनको बेहतर समझ आएगा ये बात। क्यों आएगा, क्योंकि आ, वहाँ पे डिस्कस किया गया है ये बात कि अगर हम लोग रिजल्ट तो आता है, हम लोग प्रूफ किए थे प्लस क्यू चार्ज को सेंटर पे रख के, ठीक है, बट चूंकि चार्ज ये कहीं भी रहे, ये चार्ज इस अंदर वाले सरफेस पे, गॉसियन सरफेस पे कहीं भी रहता था, तो एक्सपेरिमेंट से क्या आता था हम लोग का, सेम ही आता था वैल्यू, किसके इक्वल आता था, तो क्यू बाई इप्सिलॉन नॉट के ही इक्वल आता था मेरा वैल्यू। तो होप सो आपको ये बात भी बताया गया हो, अगर नहीं बताया गया तो जान लीजिए कि हम लोग गॉस लॉ निकाले ये प्रूफ प्रूफ किए थे, तो किस पे किए थे, जब चार्ज को सेंटर पे माने थे तब किए थे। बट ये सभी सिचुएशंस में अगर ये चार्ज के, अगर ये क्लोज सरफेस के अंदर में है तो वहाँ पे ये सही सही आया था, इसका आंसर किसके इक्वल, तो क्यू बाई इप्सिलॉन नॉट के इक्वल आया था, ठीक है। चलो तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, एंड ये आंसर कौन हो जाएगा हम लोग का, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, the electric field due to the electric field due to point charge varies with distance R H, means कोई मेरा पॉइंट चार्ज है, ठीक है। अब ये कैसे डिस्टेंस पे वैरी कर रहा है इसका इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। तो हमको सीधे इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला पता है, E is equal to K Q by R square, यानी कि E डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, वन बाई आर स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है कि नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर मेरा बी हो गया कि नहीं। तो ऐसे ही फॉर्मूला याद रखोगे तो बहुत सारा क्वेश्चंस बनेगा, आसान आसान क्वेश्चंस आएगा, वो तो आएगा ही आसान, ठीक है। देखो जो चीज़ सीख लेते हैं आसान लगता है, जो चीज़ नहीं सीखते हैं वो हार्ड लगता है। तो अगर आप फॉर्मूला याद किए हो तो एग्जाम में अच्छा जाएगा, अगर आप पढ़े नहीं हो, याद नहीं किए हो तो अभी मौका है, सीख लो हम लोग के साथ या खुद से बैठ के सीख लो, ठीक है। बट सीख के जाओगे तो मार्क्स आएंगे और आसानी से आएंगे। अब देखो electric field due to electric dipole varies with distance R H, ठीक है। तो ये पूछ रहा अगर डाइपोल होता था हम लोग का, ये plus Q minus Q charge होता था और ये ऐसे सेपरेटेड होता था कुछ डिस्टेंस से, और ये इक्वल होता था और अपोजिट इन मैग्नीट्यूड होता था, होता था ना। यहाँ पे कोई एक सेंटर होता था जिसको कहते थे सेंटर ऑफ डाइपोल कहते थे, और जो भी डिस्टेंस मेजर होता, होता था वो सेंटर से मेजर होता था, ठीक है। तो चलो डाइपोल का, अगर डाइपोल का डिस्टेंस मेजर करना है तो कहाँ से करेंगे, सेंटर से करेंगे हमेशा। तो ये पूछ रहा है कि electric field of elect, electric dipole varies किससे करता है, ठीक है। तो क्या था फॉर्मूला हम लोग का, एक्सियल का केस ले लो, अगर इस लाइन पे ज्वाइन करता था सेम, देखो इस दोनों को लाइन मीन्स दोनों चार्ज को ज्वाइन करने वाले लाइन को क्या कहते थे हम लोग, एक्सिस कहते थे ऑफ डाइपोल, ठीक है। तो इसी किसी पॉइंट पे एक्सियल पॉइंट कह दे, ठीक है, या फिर इसके परपेंडिकुलर हो तो क्या कह दिए, इक्वेटोरियल पॉइंट, क्या कह दिए, इक्वेटोरियल पॉइंट। तो इसके फॉर्मूला में चाहे इसके फॉर्मूला में किस पे आता था, तो एक आता था two K P by R cube, टू के पी, एक आता था एक टू के पी और एक आता था K P sine theta by R cube, ऐसे आता था हम लोग का, ठीक है। तो देखो इस दोनों केस में क्या है मेरा फॉर्मूला किसके इक्वल आ रहा है, तो ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, वन बाई आर क्यूब के। ऊपर में तो क्या है मेरा, इसमें भी कोई कांस्टेंट ही है, ठीक है, इसमें क्या है, इसमें भी कोई कांस्टेंट ही है, ठीक है। तो ये किसके इक्वल आ रहा है, तो ई के पी, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड किसके इक्वल आ रहा है, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके, तो वन बाई आर क्यूब के, ठीक है। चलो तो यानी वो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा हम लोग का, ये वाला ऑप्शन हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं। तो हम लोग का ऑप्शन नंबर क्या हो गया, सी इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, ठीक है। चलो अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हम लोग का, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का कि electric field due to infinitely long charge cylindrical conductor और वायर वैरीज विथ डिस्टेंस एज। देखो अगर हम लोग का कोई भी मीन्स चार्ज कंडक्टर है, ठीक है, जैसे कि वायर है, तो कोई एक वायर है, कंडक्टिंग वायर है, इस पे हम लोग चार्ज ला के रख दिए, ठीक है, उसका केस कह रहा है, या फिर कोई एक सिलिंड्रिकल सिलेंडर है, सॉरी सिलिंड्रिकल हो गया तो सिलेंडर ही तो हुआ, ठीक है, कोई एक सिलिंड्रिकल, अ, कंडक्टर है, ठीक है, उस पर क्या किया ये लोग, चार्ज ला के रख दिया, ठीक है, क्या किया, चार्ज ला के रख दिया कुछ। तो बोल रहा है कि वैरीज इसका दोनों का मीन्स और कहने का मतलब कि सेम होता होगा इसका भी और इसका भी, तभी ना कह दिया और वायर, ठीक है। तो इसका इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे वैरी करेगा, किससे, तो डिस्टेंस से कैसे वैरी करेगा वो हम लोग को पूछ रहा है। तो कैसे क्या करेंगे, तो हम लोग को याद है अगर सिलिंड्रिकल होता था तो कैसे हम लोग, sorry line charge of wire होता था तो कैसे निकालते थे हम लोग, गॉस लॉ का यूज करते हैं। और चूंकि दोनों में सेम इसलिए आएगा क्योंकि गॉस लॉ यूज करके हम लोग क्या बनाते थे, एक सिलेंडर ही तो बनाते थे, ठीक है, एक सिलेंडर ही बनाते थे। और चूंकि सिलेंडर ही बनाए और उस पे जो चार्ज है इस पे और इस पे जो चार्ज है, दोनों चार्ज तो सेम ही कहेगा, ठीक है। तो इसी केस में इसीलिए दोनों का रिजल्ट क्या आता था, टू के लेमडा बाई आर आता था, ऐसे आता था ना रिजल्ट इसका इलेक्ट्रिक फील्ड का, टू के लेमडा बाई आर, ठीक है। तो यही हम लोग का ई किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, directly proportional one by R के, ठीक है। तो क्या हो गया, ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा हम लोग का, ऑप्शन नंबर ए, किसके इक्वल, तो E directly proportional to one by R, ठीक है। चलो अब आता है, हम्म, अब आता है हम लोग का, हम्म, हम्म, जैसे कि यहाँ पे टू के पी ये था ना, cos theta by R cube, K P sine theta by R cube, सही है ना, यहाँ पे कॉस थीटा छूट गया था, ठीक है, तो ऐसे, ठीक है, ये वाला किसके केस होता था, तो ये इक्वेटोरियल का केस होता था, और यहाँ पे माइनस निगेटिव उसका इधर आता था, इधर आता था ना, ऐसे ऐसे आता था, तो यहाँ पे साइन, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, तो चलो ऐसा। और यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आता था, टू के लेमडा बाई आर, तो ये वाला ऑप्शन हो गया हम लोग का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का आता है कि relation between electric field and electric potential will be, means हमको भी के बीच में, ओहो, भी एंड ई के बीच में रिलेशन चाहिए। तो पढ़े होगे आप लोग कि ग्रेडियंट, इलेक्ट्रिक फील्ड, ये सब ग्रेडियंट के नाम सुने होंगे, क्योंकि ये जो भी होता है, ई होता है, ये किसके इक्वल होता है, minus D V by D R के इक्वल होता है, ठीक है। पोटेंशियल ग्रेडियंट कहते हैं, क्या कहते हैं इसको, पोटेंशियल ग्रेडियंट कहते हैं। ग्रेडियंट वर्ड कहाँ यूज किया जाता है, तो जहां भी ये डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में डिफरेंशियल फॉर्म हो वहां पे ग्रेडियंट वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। तो ऐसा, यानी कि कहने का इसका एक और देखने का मकसद है कि अगर आप ई का, इलेक्ट्रिक फील्ड का कोई भी फार्मूला लो, जैसे के क्यू बाई आर स्क्वायर, ठीक है, और डी आर, डी आर है और इधर माइनस डी बी, ठीक है, तो इसको इंटीग्रेट करोगे ना तो ये क्या आ जाएगा, पोटेंशियल का फॉर्मूला दे देगा आपको, ठीक है। तो इसका एक और आपको एग्जांपल देते हैं, जो फॉर्मूला हमें भी ऊपर, हम लोग अभी ऊपर पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं, V is equal to E D, ठीक है। तो यानी कि ये मेरा V हुआ, ये मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड है E, और ये आर डी की तरह है ना ऐसा, तो V is equal to E D भी इसी से डिराइव होके आया है। तो आप एक काम करना, हो सके तो आप लोग खुद से पढ़ना चाहो तो एक चीज़ कर सकते हो, क्या कर सकते हो, तो आप लोग ये करना कि ओहो, आप लोग ये करना कि आ, एक किसी भी potential, potential due to a dipole, ठीक है, ये निकालना at axial point, at axial point निकालना, और electric field due to dipole at axial point निकालना, और देखना कि ये वाला relation E is equal to minus D V by D R exist करता है कि नहीं। तो V का फॉर्मूला निकालना और उसको डिफ्रेंशिएट कर देना किसके रिस्पेक्ट में, आर के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर देना, तो देखना इलेक्ट्रिक फील्ड का हमको पता चल जाएगा। तो अगर अगर एग्जाम में तुमको डाइपोल का अगर सिर्फ पोटेंशियल पता है और इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला भूल रहे हो तो क्या करोगे तुम, यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करके निकाल लोगे, निकाल लोगे ना। चलो बढ़िया।
तो ये चीज़ हो सके तो तुम लोग एच डब्ल्यू के लिए रख लो, कर लेना अपने से, सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए आप लोग करना है ये बात, ठीक है, अच्छा लगेगा जान के। अब पूछ रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन द, अरे इसका आंसर था ना, इसका आंसर दिए हम, हाँ आंसर बी होगा इसका, क्या minus D V by D R is equal to E. Next question है हम लोग का, the electric potential due to electric dipole at the point lies on the bisector of its axis is. देखो अगर एक डाइपोल है, ठीक है, dipole plus Q minus Q, यहाँ पे इसका सेंटर हुआ, ठीक है, और ये दोनों का ज्वाइन करने वाला लाइन उसका एक्सिस कहलाता है। तो कोई एक एक्सियल पॉइंट या तो इधर ले लो या तो इधर ले लो, मान लिए हम इधर मान लिए पॉइंट पी, ठीक है। चलो तो ये पूछता है कि क्या हो, और सॉरी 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 यहाँ पे पूछ रहा है कि point lies on the bisector, sorry bisector बोल रहा है, एक्सिस पर नहीं बोल रहा है, यानी कि बाइसेक्टर कहने का मतलब ऐसा, ठीक है। देखो आ, यहाँ पे ना क्वेश्चन में परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहना चाहिए, ठीक है। आ, कौन सा टर्म कहना चाहिए, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कहना चाहिए, ठीक है। वो क्यों कहना चाहिए, क्योंकि देखो बाइसेक्टर तो इस लाइन का बाइसेक्टर तो ये भी हो सकता है, अभी जो ड्रॉ किए, सॉरी थोड़ा सा ऊपर मान लो, ठीक है, थोड़ा सा ऊपर मान लो, ये भी हो सकता है, हो सकता है कि नहीं, बट इस केस में हम लोग का क्या होगा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का वैल्यू हर जगह अलग अलग आएगा, यहाँ भी अलग आएगा, यहाँ अलग आएगा, यहाँ अलग आएगा, यहाँ अलग आएगा, ड्यू टू डाइपोल, ठीक है। बट अगर ये वाला केस लेते हैं, फर्स्ट वाला, ये वाला केस लेते हैं कि मेरा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो क्या आएगा, ध्यान दो, वो आएगा हम लोग का, इसको मिटा देते हैं, वो आएगा, देखो कैसे निकालते थे कि कोई एक पॉइंट ले लेते हैं हम लोग, ये, ये पॉइंट है मेरा, ये पॉइंट है पी पॉइंट ले मान लिए, इसे इसी लाइन पे कोई एक पॉइंट मान लिए पी, ठीक है। तो पोटेंशियल ड्यू टू ए और बी मान लिए, चार्ज है यहाँ पे, तो potential due to plus Q, ठीक है, इस पॉइंट पे क्या पोटेंशियल होगा इसका, तो डिस्टेंस मान लिए आर है और चार्ज तो के क्यू है, तो पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, के क्यू बाई आर. अब इसके द्वारा पोटेंशियल क्या है, माइनस क्यू चार्ज के द्वारा पोटेंशियल क्या होगा इस पॉइंट पे, प्लस के माइनस के क्यू बाई आर, क्योंकि यहाँ पे निगेटिव चार्ज है, ठीक है। तो जब दोनों को ऐड करेंगे वही यहाँ पे क्या होगा, नेट पोटेंशियल होगा। इस पॉइंट पे नेट पोटेंशियल क्या होगा, जो इस दोनों के, इस दोनों चार्ज के द्वारा जो पोटेंशियल होगा उसको ऐड करेंगे तो आएगा, आएगा ना। तो इसको ऐड किए तो क्या आया, जीरो। अब ये जीरो आया, इसका मतलब क्या, क्योंकि दोनों के जगह पे डिस्टेंस में क्या है, सेम ही है आर आर, क्योंकि ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, है कि नहीं।
और क्या होगा कि कहीं भी जाओ इस लाइन पे, आप कहीं भी जाओ, यहाँ पे जाओ, यहाँ पे जाओ, यहाँ पे जाओ, यहाँ पे जाओ, कहीं भी जाओ, हर जगह डिस्टेंस सेम और सेम ऐसे ऐसे होकर के मेरा जीरो होते जाएगा। बट जो हम आपको कहें कि आ, ऐसा ऐसा केस अगर हो कि अगर कोई भी अलग तरीके का बाइसेक्टर हो, ठीक है, परपेंडिकुलर के अलावा, तो वहाँ पे देखो ना जो डिस्टेंस आएगा ना वो डिस्टेंस सेम नहीं आ पाएगा। इस पॉइंट से इस, इस चार्ज से, यहाँ पे प्लस क्यू है, यहाँ पे माइनस क्यू है, तो इस चार्ज से इस पॉइंट का डिस्टेंस कितना होगा, डी डिस्टेंस मान लो, तो यहाँ से तो अगर यहाँ से डी वन मान लो तो यहाँ तो डी टू होगा। देखने में ही लग रहा है कि ये थोड़ा बड़ा है और ये थोड़ा छोटा है। जब डिस्टेंस अलग, चार्ज तो सेम है, बस नीचे में क्या हो जाएगा, यहाँ पे डी वन हो जाएगा और यहाँ पे डी टू हो जाएगा, तो कभी कैंसिल होकर जीरो हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो हम लोग का कोई ना कोई ऑप्शन सेटिस्फाई नहीं करता इस केस में, ठीक है। तो इसीलिए चूंकि क्वेश्चन ओरिएंटेड काम करना चाहिए ना एग्जाम में, जिस देखो एग्जाम में अगर आपको यही लिखा रहा है तो वो तो पता है कि वो एग्जामिनर आपको यहाँ पे जीरो पे ही मार्क्स देने वाला है, ठीक है। आपको आंसर में भी दे, दे देगा कि जीरो, बट आपको एग्जाम में ये सब समझना होगा ना कि हाँ उससे गलती हो सकता है कि प्रिंटिंग मिस्टेक या फिर होता है ना कुछ कुछ बात हम लोग समझ जाते हैं, ठीक है। तो वैसे समझ के आपको आंसर करना है, खाली नहीं छोड़ के आना है, ठीक है, कि हाँ ये गलती हो गया। बाद में आप अपने टीचर से पूछिए कि हाँ सर ये गलती हो था ना, थोड़ा सा और क्लियर लिखना चाहिए था, तो हाँ टीचर भी आपसे एग्री करेंगे कि हाँ बुआ बहुत सही बात बोला, ऐसा करना चाहिए था। तो आपको एक और एग्जाम्पल देते हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। इसका कहने का मतलब यहाँ पे क्या है पता है, यहाँ पे कहना चाह रहा है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल। अब पूछोगे कि सर ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में क्या डिफरेंस है, तो देखो बताते हैं। अब दो टाइप का फील्ड होता है, ठीक है, किस टाइप का, कितना टाइप का फील्ड होता है, दो टाइप का। पहला होता है कंजर्वेटिव फील्ड, आप लोग को पता ही है ये बात, आ, नहीं पता है तो सुन लो, पता है तो रिवाइज हो जाएगा। कंजर्वेटिव फील्ड। दूसरा होता है non conservative field, conservative field. तो जो कंजर्वेटिव फोर्स होता है उसके द्वारा जो फील्ड होता है वो मीन्स ऐसा छोड़ो, आ, तो ये समझो कि जो भी पोटेंशियल होता है ना, पोटेंशियल या फिर मेरा पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है, ये किसके लिए डिफाइन होता है, तो ये डिफाइन होता है हमेशा कंजर्वेटिव फील्ड के लिए। किसके लिए डिफाइन होता है, कंजर्वेटिव फील्ड के लिए। अगर नॉन कंजर्वेटिव फील्ड होगा तो उसके लिए ये डिफाइन ही नहीं होगा, ठीक है। तो कंजर्वेटिव फील्ड में क्या होता है, हम लोग का एनर्जी लॉस नहीं होता है, बट नॉन कंजर्वेटिव फील्ड में एनर्जी लॉस, एनर्जी लॉस होता है। क्या होता है? एनर्जी लॉस होता है, ठीक है। तो चलो, जैसे फ्रिक्शन है ना, डिसिपेट एनर्जी करता है हीट के फॉर्म में, तो उसी तरह जो मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना, ये इलेक्ट्रिक फील्ड एक तो स्टैटिक चार्ज के द्वारा बनाया जाता है। इलेक्ट्रिक फील्ड किसके किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है? एक तो स्टैटिक चार्जेस के द्वारा प्रोड्यूस होता है, और आगे ईएमआई चैप्टर में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन चैप्टर में जो मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ था ना, इलेक्ट्रिक फील्ड जो प्रोड्यूस हुआ था वो किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है? वो होता है, वो कैसा नेचर का होता है? नॉन कंजर्वेटिव। कैसा नेचर होता है उसका? नॉन कंजर्वेटिव। और जो स्टैटिक चार्ज जो मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है उसका नेचर क्या होता है? तो उसका नेचर होता है कंजर्वेटिव, ठीक है। तो जहां भी देखो कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल लिखा हुआ है तो उसका मतलब क्या है आपको समझना है, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, ठीक है। क्योंकि जो भी स्टैटिक चार्जेस है उसी के द्वारा जो इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ और पोटेंशियल हुआ तो उसी का पोटेंशियल डिफाइन होता है, ठीक है। तो यही बात था। तो एग्जाम में हमको मारपीट नहीं ना करना है। पहले हम लोग एग्जाम में मानो आप एग्जामिनर को जाए, हॉल में गए और बोलने कि सर यहाँ तो क्वेश्चन गलती है, तो भाई हम समझ रहे हैं तुम्हारा बात, क्वेश्चन गलती है, थोड़ा सा है खराब व्यवस्था, बट क्या करेंगे, ठीक है। हम लोग को तो एग्जाम में अपना अच्छा मार्क्स लेके आना है ना, तो इसी के लिए हम लोग थोड़ा सा सह लेंगे और बाद में ज्ञान से मतलब रखेंगे, नॉलेज से मतलब रखेंगे, ठीक है। आ, क्या कर रहा है क्या नहीं, इससे मतलब नहीं है, ठीक है। तो होप सो आपका थोड़ा सा लंबा सेशन नहीं करना है, ठीक है। तो आज हम लोग थर्टीन क्वेश्चन तक ही रहने देते हैं और नेक्स्ट सेशन में हम लोग ट्राई करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन हो पाए, ठीक है। तो थैंक यू एवरीवन, हम लोग के साथ बने रहिए, हम लोग के साथ बने रहिए एंड सीखते रहिए, ठीक है। और एक और बात था कि आ, अपने दोस्तों लोग को भी बताइए, ठीक है। हम लोग चाहते हैं कि लॉकडाउन है तो किसी को ना मिस गाइडेंस नहीं हो जाए, ठीक है, कि कुछ गलत उलत पढ़ाना वढ़ाना इस टाइप सा नहीं हो जाए। तो अपने दोस्तों के साथ एकदम मीन्स शेयर कीजिए। हम लोग ट्राई करेंगे ये नाइन पी एम वाला ना, ट्राई करेंगे कि ये हो जाए, ठीक है। बट अगर नहीं भी हुआ फिर भी ट्राई करेंगे अपना बेस्ट देने का हम लोग, ठीक है। हम लोग के साथ बने रहिए और दोस्तों को भी बताइए और पढ़ाई लिखाई बहुत बढ़िया से कीजिए। फेस्टिवल्स का मौसम है, हमको भी पता है, हम लोग भी इंजॉय करेंगे, बट साथ साथ पढ़ाई भी ज़रूरी है। चलिए बाय बाय।